हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग, नमस्कार। 9 मई 2022 और the Hindu news analysis में आपका स्वागत है। अगर आप इस Newspaper की पीडीएफ को डाउनलोड करना चाहते हैं तो आपको मिलेगी Telegram पर, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, या सीधा parivartan ias Telegram पर लिखकर भी आप लोग सर्च कर सकते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले एक जानकारी दे दूं, हमारा जो Telegram चैनल था parivartan IAS Academy वो डिसफंक्शनल हो चुका है, तो हमने सेकंड चैनल क्रिएट किया है Parivartan ias करके। एकेडमी वर्ड उसके साथ इस्तेमाल नहीं किया गया है, केवल parivartan ias है, जिसपे एक लबासना की कप की फोटोग्राफ आपको नजर आएगी। उस चैनल से आप जुड़ सकते हैं, वहाँ पर पीडीएफ आपको मिलेगी। आपको parivartan ias टाइप करना है, लिंक डिस्क्रिप्शन में भी है या सीधा आप टाइप भी कर सकते हैं। ठीक है, सबसे पहले बात करेंगे यूक्रेन और रशिया के बीच में जो एक तरीके से वॉर चल रहा है, उन सब के बीच में कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आती है। जैसे रशिया ने जो ईस्टर्न यूक्रेन का जो पार्ट है, अगर आप यूक्रेन का मैप देखेंगे तो इस मैप में जो ये वाला जो पार्ट है जिसको लुहांस्क और ये वाला जो लुहांस्क और डोनेट्स्क करके जो एरिया है, जो जिसमें मैंने पहले ही बताया था कि ये एरिया काफ़ी हद तक रशियन जो एथनिक ग्रुप है उनसे बिलोंग करता है और काफ़ी हद तक रशिया को फेवर भी करता है। यहाँ पर रशिया ने बॉम्बिंग करी और लगभग 60 से ज़्यादा लोगों की डेथ हो गई। खैर ये नंबर जो है ये सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन यहाँ पर इंपॉर्टेंट है जी सेवन कंट्री की मीटिंग का होना और एक ऑनलाइन मीटिंग हेल्ड करेगी जो कि यूक्रेनियन प्रेसिडेंट जेलेंस्की उनके साथ। और यहाँ पर आने वाले टाइम में जो जी सेवन यानी जो डेवलप्ड कंट्री है, कैसे रशियन ऑयल को फेज आउट करेंगे और कैसे रशिया के ऊपर और ज़्यादा प्रेशर क्रिएट करेंगे। देखो बड़ी अजीबोगरीब सी सिचुएशन है, रशिया पर सैंक्शन का बहुत ज़्यादा असर होता नज़र नहीं आ रहा। दूसरा इंटरेस्टिंग बात यह है कि इन सैंक्शंस का क्या मतलब होगा जब ये कंट्री बहुत ज़्यादा ख़राब सिचुएशन के अंदर, ये जो फोटोग्राफ है ये रिकवर करना इतना आसान नहीं होगा। और यहाँ पर अगर आप देखेंगे बिल्डिंग्स को बनाना और ये सब चीज़ें कोई वन नाइट ये एक दिन के अंदर खड़े होने वाले नहीं है, एक रात में चीज़ें बदलने वाली नहीं है। इसके अलावा यहाँ पर ये बोल रहे हैं कि भाई प्रेशर क्रिएट करेंगे, हम लोग बोलेंगे कि एक तरीके से रशिया पर ज़्यादा से ज़्यादा प्रेशर क्रिएट करें ताकि इस तरह की चीज़ें वो आने वाले टाइम में न कर पाए। इसके अलावा ये जो दिन सेलेक्ट किया गया यूक्रेन से बातचीत करने के लिए, ये माना जाता है कि यूरोपियन कंट्री में एक यूरोप डे की तरह सेलिब्रेट किया जाता है, क्योंकि इस दिन 1945 में सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद जर्मनी ने सरेंडर किया था और जर्मनी की जो नाजी फोर्स है उन्होंने सरेंडर किया था। इसके अलावा जी सेवन जो कंट्री है यानी ग्रुप ऑफ सेवन कंट्रीज, वो आती हैं US, Britain, Canada, Germany, France, Italy और जापान।
इसके अलावा इन्होंने कहा कि हम लोग टाइम पर ऑर्डरली फैशन में फंक्शन करेंगे और पूरी दुनिया को एक अल्टरनेटिव सप्लाई जो प्रोवाइड करेंगे। खैर ये इनका एक अपना एजेंडा हो सकता है। इंडिया जो है वो इनके साथ एग्री और डिसएग्री दोनों ही नहीं है, क्योंकि इंडिया एक न्यूट्रल स्टैंड इस पूरे इशू को लेकर है। भारत ये चाहता है कि डायलॉग्स के थ्रू चीज़ें सॉर्ट आउट हो, और भारत सैंक्शन के बहुत ज़्यादा फेवर में भी नहीं, क्योंकि अगर रशिया को सैंक्शन किया जाता तो ये मानता है कि इसका इम्पैक्ट ऑलरेडी दुनिया भर में एनर्जी और फूड क्राइसिस पर हो रहा है, फूड प्राइसेस लगातार इंक्रीज हो रहे हैं, तो ये आने वाले टाइम में और ज़्यादा डिस्टर्ब करेगा। अब आप लोगों के लिए एक सवाल है, और सवाल ये कि जब हम बात करते हैं जी सेवन कंट्रीज़ की, तो 2022 में जो जी सेवन ग्रुप की जो समिट होने वाली है ये कहाँ पर होगी, यानी किस कंट्री के अंदर होगी। इसके अलावा 2022 की जो जी सेवन समिट है इसकी थीम क्या है, ये क्वेश्चन आप नीचे कमेंट करेंगे। इसके बाद राइट हैंड साइड एक टॉपिक डिस्कशन किया गया कि जो नागरिक पाकिस्तान से, पाकिस्तान में जो माइनॉरिटी कम्युनिटी है, पाकिस्तानी हिंदू कम्युनिटी जो इंडिया के अंदर आए थे, उनको अभी तक भी सिटीजनशिप नहीं मिली है। होम मिनिस्ट्री जो है वो ऑनलाइन जो एग्जामिनेशन सिस्टम उसको कहीं ना कहीं एग्जामिन कर रही है इस पूरे सिनेरियो को लेकर। लगभग 800 पाकिस्तानी हिंदूज़ हैं जो इंडिया के अंदर आए थे कि उनको सिटीजनशिप मिलनी चाहिए on the ground of religious prescription करके, लेकिन अभी तक भी आ, कोई एक तरीके से सिटीजनशिप नहीं मिली है। इसको लेकर सीमंत लोक संगठन ने जो एडवोकेट करता है कि आ, पाकिस्तान के अंदर जो माइनॉरिटी माइग्रेंट इंडिया के अंदर आए हैं उनको सिटीजनशिप को लेकर कोई, कोई प्रोग्रेस अभी तक नहीं हुई है। अगर आप सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट के बारे में बात करेंगे, जो तीन कंट्रीज़ के अंदर पाकिस्तान, अफ़गानिस्तान और बांग्लादेश के अंदर माइनॉरिटीज़ है, उनको एक तरीके से सिटीजनशिप के राइट को लेकर बातचीत करता है। इसी चीज़ को लेकर पूरे भारत में डिबेट भी होती है कि क्या सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट को लागू कर देना चाहिए या इसके जो रूल्स एंड रेगुलेशन उसको इम्प्लीमेंटेशन कर देना चाहिए। इसके अलावा यहाँ पर यह बताया गया कि भाई अगर हम सिटीजनशिप इनको प्रोवाइड नहीं करेंगे तो क्या होगा, ये पाकिस्तान में वापस जाएंगे, इनके पास कोई ऑप्शन नहीं होगा। फिर पाकिस्तानी एजेंसी भारत को डिफेम करने की कोशिश करेगी, इनको मीडिया के सामने परेड करवाएगी और इनके साथ बुरा बर्ताव करेगी। ये कुछ जानकारियाँ दी गई है। और दूसरा, क्योंकि ये बताया गया कि इनके पासपोर्ट जो एक्सपायर हो चुके हैं और अगर ये पासपोर्ट को रिन्यू करवाना चाहते तो मान लेते हैं कि एक परिवार में 10 सदस्य है तो 1 लाख रुपए तक की अमाउंट इसको लगेगी और इतनी अमाउंट इनके पास फ़िलहाल नहीं है। ये कुछ जानकारियाँ हैं कि पाकिस्तान के अंदर जो माइनॉरिटी कम्युनिटीज़ है वो इंडिया के अंदर आई, उन्होंने अप्लाई किया सिटीजनशिप के लिए, लेकिन इस पूरे प्रोसेस के बाद अभी तक भी उस सिटीजनशिप को जो है वो हासिल नहीं कर पाए। इसी को लेकर एक डिबेट और एक तरीके से यहाँ पर डिस्कशन किया गया है। इसके बाद पेज नंबर 8 पे अगर हम बात करेंगे, टेक्स्ट एंड कॉन्टेक्स्ट का पेज है, इसके अंदर एक टॉपिक है वो जो हम डिस्कस करेंगे, जो मेन आज टॉपिक कह सकते हैं, जम्मू एंड कश्मीर के डिलिमिटेशन रिपोर्ट क्या है। डिलिमिटेशन का मतलब होता है जो कॉन्स्टिट्यूशनल जो कॉन्स्टिट्यूंसीज की या विधानसभा या एक तरीके से लोकसभा की जो बाउंड्रीज लिमिट सेट होती है उसको कैसे डीलिमिट करना है या उसको कैसे इंक्रीज कर सकता है। डिलिमिटेशन जब भी होता है मोस्टली सीट्स जो है वो इंक्रीज होती है। यहाँ पर बात की जा रही है the Jammu and Kashmir delimitation report article 82 जो भारत के संविधान में मेंशन है, इसको लेकर यहाँ पर डिस्कशन किया गया और कैसे जम्मू एंड कश्मीर को लेकर इलेक्ट्रल बाउंड्रीज को जो है रीड्रॉ किया जाएगा और आने वाले टाइम में क्या जम्मू एंड कश्मीर में इलेक्शन होने वाले हैं, ये कुछ क्वेश्चन है जिसके आंसर इसके अंदर दिए गए हैं। यहाँ पर अगर आप देखेंगे, अगर ये प्रोसेस कंप्लीट होता तो डेफिनेटली जम्मू एंड कश्मीर में इलेक्शन को लेकर प्रोसेस भी आगे बढ़ेगा, क्योंकि ये फेज़ है। अगर आप डिलिमिटेशन कमीशन को की रिपोर्ट को एक्सेप्ट करते हैं, उसके बाद आप प्रिंट करते हैं और उसके बाद स्टेटहुड और बहुत सारी चीज़ें आपको देखने को मिलेगी जम्मू एंड कश्मीर में। पाँच मई 2022 को जम्मू एंड कश्मीर में डिलिमिटेशन कमीशन ने अपनी फाइनल रिपोर्ट फाइनली सबमिट कर दी है। दो साल का समय लगा इनको और इलेक्ट्रल बाउंड्रीज को रीड्रॉ करेगी, जिसके अंदर ये बताया गया कि भाई जो अब तक सीट है उसमें छः एडिशनल सीट इंक्रीज़ करी जाएगी जम्मू रीजन में और एक एडिशनल सीट जो है वो एक तरीके से रिवाइज की जाएगी या ऐड की जाएगी कश्मीर रीजन में। जम्मू में 43 सीट्स होगी, कश्मीर में 47 सीट होगी। और इसके बाद सेंटर जो है एक ऑर्डर के बाद इसको एक डेट फिक्स कर सकती है। और चीफ इलेक्शन कमिश्नर सुशील चंद्रा इन्होंने कहा कि भाई हम पोलिंग स्टेशन और इलेक्ट्रो रोल्स को जो है रैशनलाइजेशन करने का काम अभी करेंगे। इसके अलावा अगर ये इम्प्लीमेंटेशन होता है बहुत जल्दी तो इसके बाद क्या होगा कि जम्मू एंड कश्मीर जो अभी यूटी है 2019 में जब जम्मू एंड कश्मीर को लेकर आर्टिकल 370 यानी जो टेम्प्रेरी प्रोविज़न था उसको हटाया गया था, उसके बाद से उनको दो पार्ट में डिवाइड हुआ, यूटी बन लद्दाख और यूटी जम्मू एंड कश्मीर। अब फिर से जम्मू एंड कश्मीर स्टेट बनेगा और उसके बाद वहाँ पर इलेक्शन का प्रोसेस भी स्टार्ट होगा। 2014 में लास्ट टाइम इलेक्शन हुए थे, अब फिर से वहाँ पर इलेक्शन को लेकर जो है वो आ, बोल सकते हैं कि सुगबुगाहट इस तरीके से वर्ड इस्तेमाल कर सकते हैं, वो तेज़ हो गई है। तो after multiple objection and extension Jammu and Kashmir delimitation commission ने फाइव मई 2022 के अपने रिपोर्ट सबमिट करी। इसके अलावा क्योंकि ये मैंडेट भी था Jammu and Kashmir reorganisation act 2019 के अकॉर्डिंग, और उसके बाद फिर एक गजट भी पेश किया गया। ये हमने डिस्कशन किया कि छः सीट जम्मू के लिए बढ़ाई जाएगी, एक सीट जो कश्मीर के लिए बढ़ाई जाएगी। और 2014 के बाद आने वाले टाइम में स्टेज बिल्कुल सेट कर दी गई है कि इलेक्शन जम्मू एंड कश्मीर में होने वाले हैं। डीलिमिटेशन होता क्या है, ये सबसे पहला सवाल। डीलिमिटेशन का मतलब होता है कि जो बाउंड्री लोकसभा और असेंबली कॉन्स्टिट्यूएंसीज की होती है उनको रीड्रॉ करने का एक प्रोसेस बोल सकते हैं। और इसके अलावा इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया वेरियस स्टेट्स के अंदर ये एक इंपॉर्टेंट रोल होता है, क्योंकि ये अगर डिलिमिटेशन के थ्रू जब बाउंड्री रिड्रॉ करी जाएगी तब सीट्स में इंक्रीज होगा, कुछ सीट मर्ज की जाएगी, कुछ सीट जो एक्सटेंड करी जाएगी। ये प्रोसेस कैरी आउट किया जाता है आ, किसी भी कंट्री में डेमोग्रे किसी भी स्टेट या यूटी के अंदर डेमोग्राफिक स्टेटस के अंदर जो चेंजेस होते हैं उसके बाद। इसके अलावा डिलिमिटेशन जो है वो डिलिमिटेशन कमीशन और बाउंड्री कमीशन के द्वारा एक तरीके से इम्प्लीमेंट किया जाता है और इसको लेकर कोई भी क्वेश्चन कोर्ट के अंदर नहीं किया जा सकता। भारत में डिलिमिटेशन कमीशन 1952, 63, 73 और 2002 के अंदर सेट किए गए थे और आर्टिकल 370 जब अब्रोगेशन किया गया जम्मू एंड कश्मीर में, उसके बाद इस राज्य के लिए ज़रूरी हो गया था कि भाई अभी क्योंकि यूटी है तो फिर जम्मू एंड कश्मीर का खुद का कॉन्स्टिट्यूशन होता था, Jammu and Kashmir representation of people act 1957 था, उसके अकॉर्डिंग भी जो डिलिमिटेशन या लिमिट लगी हुई थी लोकसभा कॉन्स्टिट्यूएंसीज को लेकर जो कॉन्स्टिट्यूशन के द्वारा गवर्न की जाती थी, उसके अंदर अभी ये चेंजेस होंगे या कुछ चेंजेस जो रिकमेंडेशन करें हैं और ये इम्प्लीमेंटेशन आपको आने वाले समय में होते हुए नजर आएंगे। अब बात करते हैं भाई लास्ट टाइम जम्मू एंड कश्मीर में जो डिलिमिटेशन एक्सरसाइज हुई थी वो 1995 के अंदर हुई थी और 1981 के सेंसस के बेसिस पर हुई थी, क्योंकि 1991 में जम्मू एंड कश्मीर में सिचुएशन इतनी अच्छी नहीं थी तो सेंसस हुई नहीं, जनगणना हुई नहीं। 2001 में जम्मू एंड कश्मीर असेंबली ने एक रेजोल्यूशन पास किया कि 2026 तक सीट नहीं इंक्रीज होगी, डिलिमिटेशन प्रोसेस जो है वो उसको होल्ड कर दिया गया। लेकिन इसके बाद सेंट्रल गवर्नमेंट ने 2020 में डिलिमिटेशन कमीशन सेट किया, जो स्टेट जम्मू एंड कश्मीर को लेकर जो बाइफर्केट किया गया था यूटी जम्मू एंड कश्मीर और लद्दाख, उसके छः महीने के बाद, और इसको लेकर एक कमीशन अपॉइंट किया गया जिसको चेयर किया गया सुप्रीम कोर्ट की रिटायर्ड जज रंजना प्रकाश देसाई के द्वारा। और ये जो डीलिमिटेशन कमीशन है ये 2011 की सेंसस के बेसिस पर हुआ और इसके अंदर ये बताया कि कुछ प्रोविजंस के बारे में जो है वो मेंशन किया गया है। यहाँ पर लगभग एक साल के अंदर इसको रिपोर्ट पब्लिश करनी थी, लेकिन दो एक्सटेंशन दिए गए। इस रिपोर्ट में वेरियस फैक्टर को इंडिकेट किया गया कि ज्योग्राफिकल फीचर क्या है, कम्युनिकेशन मीन्स क्या है, पब्लिक कन्वीनियंस क्या है और पर्टिकुलर एरियाज़ की क्या रिक्वायरमेंट्स है, उसके हिसाब से इसमें पाँच मई को फाइनली अपनी रिपोर्ट जो वो सबमिट करी। इसके अलावा इस रिपोर्ट के क्या इंपॉर्टेंट टेक अवेज, यानी इस रिपोर्ट में मेन मेन चीज़ें क्या बताई गई उसको लेकर डिस्कशन किया गया। सबसे पहले तो सीट का नंबर इंक्रीज़ कर दिया है, जम्मू के लिए 37 से 46 हो गई है, 37 से जो है वो इंक्रीज़ करके 43 हो गई है और कश्मीर के लिए 46 से 47 हो गई, यानी अब टोटल जो नंबर ऑफ सीट है वो 83 से 90 जम्मू एंड कश्मीर की असेंबली में होंगी। इसके अलावा सेकंड यहाँ पर बताया कमीशन ने रिकमेंडेशन किया है कि भाई दो कश्मीरी पंडित को लेजिस्लेटिव असेंबली में नॉमिनेट कर सकती सेंट्रल गवर्नमेंट। तीसरी बात ये बताई गई है, पैनल, पैनल ने प्रपोज किया है कि 9 सीट जो है रिजर्व रहेगी शेड्यूल्ड, अ, ट्राइब्स के लिए, जिसमें 6 जम्मू में और 3 जो है कश्मीर वैली के अंदर होगी। इसके अलावा 7 सीट जो है वो, अ, शेड्यूल्ड कास्ट के लिए जो जम्मू रीजन में है वहाँ पर रिजर्व रहेगी। तो ये जानकारी दी गई है। इसके अलावा फोर्थ पॉइंट ये बताया गया कि, अ, कमीशन ने रिकमेंडेशन किया कि गवर्नमेंट कंसीडर कर सकती है कि जो डिसप्लेस्ड पर्सन है, खासकर जो पाकिस्तानी ऑक्यूपाइड जम्मू एंड कश्मीर से हैं, उनका रिप्रेजेंटेशन होना चाहिए, अ, थ्रू नॉमिनेशन। ये एक जानकारी दी गई। पांचवा पॉइंट बताया गया कि जम्मू एंड कश्मीर रीजन के अंदर को, अ, क्योंकि एक सिंगल टेरिटरी होगा तो उसमें कुछ सीट्स को मर्ज किया गया। फॉर एग्जांपल राजौरी एंड पुंछ को, अ, अनंतनाग कॉन्स्टिट्यूंसी से कश्मीर रीजन में, तो किश्तवाड़ राजौरी उसको रीनेम कर दिया गया। कुछ सीट्स को जो है वो पब्लिक सेंटिमेंट के हिसाब से उनके नेम के अकॉर्डिंग किया गया। ये कुछ चीज़, चीज़ें यहाँ पर मेंशन करी गई। और फाइनल ऑर्डर जो है डीलिमिटेशन कमीशन का जम्मू एंड कश्मीर में, उसमें डेफिनेटली एक पॉलिटिकल डिबेट होती है। और इसके बाद अगर आप देखेंगे, अ, ये जब, अ, क्योंकि इसके बाद ये अनाउंसमेंट हुआ था कि जैसे ही डिलिमिटेशन कमीशन की रिपोर्ट आएगी जम्मू एंड कश्मीर को फुल स्टेटहुड का दर्जा दिया जाएगा और यहाँ पर इलेक्शन किए जाएंगे जैसी सिचुएशन नॉर्मल होती है। ठीक है, इसके अलावा यहाँ पर, अ, क्योंकि जम्मू, जम्मू की जो पॉपुलेशन 53 लाख है और कश्मीर की पॉपुलेशन 68 लाख है, तो इसके अलावा यहाँ पर जम्मू एंड कश्मीर में जो इम्पोर्टेंट एसटी कम्युनिटी है जैसे गुज्जर एंड बकरवाल कम्युनिटी है, इनका रिप्रेजेंटेशन 11.9% है, तो उनको भी रिजर्वेशन दिया गया है पॉलिटिकल स्फेयर में। अब बात करते हैं, अ, जब रिपोर्ट आई तो इसका पॉलिटिकल जो ओपिनियन है वो क्या निकल कर आता है। बीजेपी को छोड़कर मोस्टली पॉलिटिकल पार्टी जो है वो इस रिपोर्ट से बहुत ज़्यादा एग्री नहीं हुई, उन्होंने इसका क्रिटिसिज्म किया अलग-अलग पर्सपेक्टिव में। खैर, अ, अब आगे क्या होने वाला है, क्या पॉसिबिलिटी है, तो यहाँ पर आने वाले टाइम में क्योंकि ये गजट नोटिफिकेशन में, अ, एक तरीके से नोटिफाई किया गया, वेरियस Newspaper के अंदर पब्लिश किया गया, और इसके बाद जब डिलिमिटेशन कमीशन को लेकर एक डेट फिक्स की जा सकती है कि कब लागू होगा, और उसके बाद यहाँ पर election commission of India, uh, polling station को, इलेक्ट्रल रोल्स को जो रैशनलाइजेशन और रिवाइज करने का काम करेगा। और इसके बाद जम्मू एंड कश्मीर में 2019 के बाद से ही जो डिबेट है कि जम्मू एंड कश्मीर में फुल राज्य कब बनेगा, इलेक्शन कब होंगे, वो डिबेट भी आने वाले समय में, अ, ख़त्म हो जाएंगे। जम्मू एंड कश्मीर फुल स्टेटहुड भी होगा और जम्मू एंड कश्मीर के अंदर इलेक्शन भी होने वाले हैं। खैर पॉलिटिकली एग्री डिसएग्रीमेंट अलग इशू है, बट यहाँ पर इम्पोर्टेंट चीज़ ये है कि जम्मू एंड कश्मीर को फुल स्टेटहुड का दर्जा है। लेकिन अभी आर्टिकल 370 पर भी काफ़ी डिबेट है। फॉर एग्जांपल कि क्या सेंट्रल गवर्नमेंट को ये राइट है कि किसी स्टेट को वो यूटी के अंदर कन्वर्ट कर सकती है? ये कुछ क्वेश्चंस हैं जिसको लेकर सुप्रीम कोर्ट के अंदर भी कई सारे इश्यूज पेंडिंग हैं। खैर आगे बढ़ते हैं। एक टॉपिक जो आपको सेल्फ स्टडी से पढ़ना है कि who should govern our data, यानी हमारा डेटा को गवर्न कौन करता है, ये एक टॉपिक है जो आप सेल्फ स्टडी से पढ़िए अपने बेसिक के पर्सपेक्टिव में। अब बात करते हैं, अगर हम देखें पेज नंबर टेन पर, तो पेज नंबर टेन पे कोई पर्टिकुलर इंफॉर्मेशन तो नहीं है, लेकिन एक जो हमारे लिए इम्पोर्टेंट है वो है यूनाइटेड अरब अमीरात के जो मिनिस्टर हैं वो बिजनेस टीम को लीड करेंगे और इंडिया के अंदर आएंगे। और आपको पता होगा यूएई के जो minister of economy Abdullah bin Touq Al Marri ये इंडिया के अंदर आने वाले हैं और बेसिकली एक बिजनेस डेलीगेशन होगा। यूएई वो कंट्री है जिसके साथ हम फ्री ट्रेड एग्रीमेंट को लेकर लगातार कंसल्टेशन कर रहे हैं। कुछ एग्रीमेंट्स हो चुके हैं, कुछ और ज़्यादा इश्यूज जो है उनको लेकर भी डिस्कशन किया जाएगा। For example comprehensive economic partnership agreement को लेकर डिस्कशन किया जाएगा और दोनों कंट्रीज़ का टारगेट है कि जो इस टाइम पे 60 बिलियन डॉलर का ट्रेड है दोनों कंट्रीज़ के बीच में, इसको 100 बिलियन डॉलर तक कैसे लेके जाना है। इसके अलावा अगर हम देखें बहुत सारे सेक्टर्स के अंदर ट्रेड होगा, textile, agriculture, dry fruits, gems and jewellery और दिल्ली और यूएई के मार्केट, सॉरी जो दिल्ली यानी दिल्ली मुंबई जो इंपॉर्टेंट सिटी है, इसके अलावा यूएई की मार्केट के अंदर अगर ड्यूटी फ्री एक्सेस मिलेगी भारत के प्रोडक्ट को तो ये गेम चेंजर होने वाला है। इसके अलावा यहाँ पर ये बताया गया कि यूएई जो है वो एक तरीके से लार्जेस्ट ट्रेडिंग पार्टनर है इंडिया का। अगर आप वेस्टर्न एशिया की बात करते हैं, नॉर्थ अफ्रीका की बात करते हैं, सेंट्रल और सब सहारन अफ्रीकन की बात करते हैं, ओवरऑल इंडिया बेनिफिट करेगा क्योंकि प्रेफरेंशियल मार्केट एक्सेस के अंदर यूनाइटेड अरब अमीरात जो है नाइन्टी सेवन परसेंट ऑफ इसके जो टैरिफ होंगे उनको छूट देगा, नाइन्टी नाइन परसेंट इंडियन एक्सपोर्ट को, जिसमें लेबर इंटेंसिव सेक्टर जैसे textile, leather, footwear, sports goods, plastic, furniture and engineering product जो है वो सारी चीज़ें इंक्लूड होंगी। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है और ये बड़ी इंटरेस्टिंग और एक तरीके से इम्पोर्टेंट अलायंस की तरह आपको देखने को मिला। वेस्टर्न एशियन कंट्री में यूएई और इंडिया के रिलेशन काफ़ी स्ट्रॉन्ग हुए हैं और उसके बाद इन्वेस्टमेंट भी लगातार यहाँ पर इंक्रीज हुआ है। इसके बाद पेज नंबर 11 पर दो छोटी छोटी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आपको देखने को मिलेगी। सबसे पहले आ, क्योंकि 2022 के अंदर प्रेसिडेंट और वाइस प्रेसिडेंट के इलेक्शन होने वाले हैं और प्रेसिडेंट का जब इलेक्शन होगा तो उसमें जो इलेक्टेड एमपीज और जो विधायक होते हैं, एक तरीके से लेजिस्लेटिव असेंबली के मेंबर होते हैं, एमएलएज होते हैं, उनके वोट की एक वैल्यू होती है। तो यहाँ पर बताया गया कि value of MPs vote for president poll to go down, यानी जो अब तक की वैल्यू है इनकी सेवन जीरो एट, ये कम होकर सेवन जीरो हो जाएगी, सेवन डबल जीरो हो जाएगी आफ्टर जम्मू एंड कश्मीर, क्योंकि जम्मू एंड कश्मीर में लेजिस्लेटिव असेंबली कहीं ना कहीं आ, है नहीं और जो भी वैल्यू होती है एमपी की डिपेंड करती है कि लेजिस्लेटिव असेंबलीज में जो स्टेट की है, यूनियन टेरिटरी जैसे दिल्ली और पुडुचेरी या जम्मू एंड कश्मीर की, इनके इलेक्टेड जो मेंबर होते हैं इनके ऊपर डिपेंड करती है। और इलेक्ट्रल कॉलेज के अंदर लोकसभा राज्यसभा के इलेक्टेड मेंबर होते हैं। इसके अलावा इसके में जो स्टेट असेंबलीज के इलेक्टेड मेंबर भी इसके अंदर काउंट किए जाते हैं। 2019 में जब जम्मू एंड कश्मीर को बाइफर्केट किया गया था और यूटी बनाया गया था, तब से जम्मू एंड कश्मीर की जो असेंबली है वो सस्पेंडेड है, वो एक तरीके से मेंबर एमएलए वहाँ पर नहीं है। तो पहले अब तक 1997 से अब तक 708 तक यहाँ पर मेंबर रहे हैं। आने वाले टाइम में मे बी इंक्रीज हो जाए जब जम्मू एंड कश्मीर में इलेक्शन होंगे और वहाँ पर एमएलए चुन कर आएंगे। अब आप लोगों के एक सवाल है, सेकंड क्वेश्चन, जब हम बात करते हैं प्रेसिडेंट साहब के इलेक्शन के बारे में, सेकंड क्वेश्चन आप लोगों के लिए, वाइस प्रेसिडेंट के इलेक्शन में क्या नॉमिनेटेड मेंबर पार्टिसिपेट करते हैं, यहाँ पर इलेक्टेड मेंबर पार्टिसिपेट करते हैं, लेकिन क्या जो वाइस चेयर वाइस प्रेसिडेंट होते हैं उनके इलेक्शन के अंदर नॉमिनेटेड मेंबर जो लोकसभा या राज्यसभा के होते हैं वो पार्टिसिपेट करते हैं या नहीं, ये आप नीचे कमेंट करेंगे। इसके बाद लेफ्ट हैंड साइड बहुत छोटी सी एक न्यूज़ है, यहाँ पर आप देखेंगे कि नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट ने के जो ऑर्गेनाइजेशन है, स्टेट्स ने नहीं, नॉर्थ ईस्टर्न ऑर्गेनाइजेशन ने ये कहा है कि अगर देश के अंदर सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट को लागू किया गया तो हम इसका विरोध करेंगे, या फिर से एक तरीके से बोल सकते हैं कि भाई एन टी सी ए स्टीर देखने को मिल सकता है, प्रोटेस्ट देखने को मिल सकता है। सिटीजन सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट 2019 में के इम्प्लीमेंटेशन को लेकर कि अभी भारत के गृह मंत्री साहब ने बताया कि 2019 में जो कानून बना था ये हर हालत में लागू होगा और ये सच्चाई है, इसको लेकर बिल्कुल नकारा नहीं जा सकता। तो इसके बाद क्योंकि इनकी असम के अंदर विजिट होने वाली है और 10 मई 2021 के बाद क्योंकि एक साल कंप्लीट हो रहा है, वहाँ के नए सीएम बने थे जब हिमंत बिस्वा शर्मा, तो उसके अंदर वो पार्टिसिपेट भी करेंगे। इसके अलावा यहाँ पर जैसे मेघालय के कुछ संगठन ने ऑर्गेनाइज कहा कि भाई आपको सीए की बजाय इलीगल माइग्रेंट्स को जो है वो रोकना के लिए काम करना चाहिए। एक डिबेट आती इनर लाइन परमिट को लेकर कि इनर लाइन परमिट का मतलब है एक टेम्परेरी ट्रेवल डॉक्यूमेंट है अंडर द 1873 रेगुलेशन कि अगर किसी व्यक्ति को भारत के अरुणाचल प्रदेश, मणिपुर, मिजोरम और नागालैंड के अंदर जाना है तो भाई उसको परमिट लेना पड़ेगा, परमिशन लेनी पड़ेगी। इसके अलावा यहाँ पर यह बताया गया कि अगर इम्प्लीमेंटेशन हुआ तो बहुत सारे ये पॉलिटिकल ग्रुप जो ऑर्गेनाइजेशन जो है वो इसका विरोध करते हैं। खैर ये कब लागू होगा कब लागू नहीं होगा ये तो आने वाले समय में पता चलेगा और पॉलिटिकली डिबेट आर्ग्यूमेंट ये सारी चीज़ चलती रहती है। एग्जाम पर्सपेक्टिव से यहाँ पर मैं बात करूँ तो ये वाली जो लाइंस मेंशन करी गई है, ये चार लाइंस, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसको आप ध्यान रखेंगे कि इनर लाइन परमिट जो है अरुणाचल प्रदेश, मणिपुर, मिजोरम और नागालैंड के अंदर लागू है। अगर यहाँ पर एंटर करते हैं तो आपको एक डॉक्यूमेंटेशन होना चाहिए, एक प्रॉपर पास आपके पास होना चाहिए, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर बात करेंगे पेज नंबर ट्वेल्व पर दो छोटी लेकिन इंपॉर्टेंट न्यूज़ है। पहली बात ये बताया गया है कि अभी भारत की सुप्रीम कोर्ट के अंदर जो सैंक्शन स्ट्रेंथ है 34 वो कंप्लीट है। और रेयर ऐसे चांस होते हैं कि जब जितने भी सैंक्शन है उन सब वैकेंसीज को फिल कर दिया जाता है। और इसमें अभी दो जजेस को अपॉइंटमेंट किया गया था, उनमें से एक जज काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में है, वो है जस्टिस पारडीवाला करके। क्यों न्यूज़ में है? पहली बात तो ये नेक्स्ट एक तरीके से नेक्स्ट नहीं, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया बनने की एक तरीके से रेंज में होंगे या लाइन में होंगे। और पारसी कम्युनिटी से छठे ऐसे जज बने जो सुप्रीम कोर्ट के अंदर, तो एक तरीके से माइनॉरिटी कम्युनिटी का रिप्रेजेंटेशन भारत की सुप्रीम कोर्ट में होगा। कोई रिजर्वेशन नहीं है एक तरीके से इस चीज़ को लेकर, लेकिन ये क्यों इतने पॉपुलर है उसको लेकर डिबेट की जा रही है, उसके बारे में थोड़ा सा बताया गया। थोड़ा सा हम पढ़ेंगे एक बेसिक अंडरस्टैंडिंग के लिए। तो यहाँ पर बताया गया कि पारसी कम्युनिटी से ये छठे नंबर के जज होंगे। इससे पहले पांच जजेस सुप्रीम कोर्ट के अंदर बन चुके हैं। 2015 में बड़ी इंटरेस्टिंगली इनकी एक हीयरिंग हुई थी, काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में आ गए थे। तब इन्होंने पाटीदार लीडर जो हार्दिक पटेल उनको लेकर ऑब्जर्वेशन करी थी कि जो रिजर्वेशन है और करप्शन ये ऐसी चीज़ें हैं जो भारत को प्रोग्रेस की राइट डायरेक्शन में लेके जाने से कहीं ना कहीं चैलेंज करती है, यानी रिजर्वेशन और करप्शन के बारे में इन्होंने बात करी। इसके बाद राज्यसभा में पिटिशन डाली गई, 58 मेंबर ने ये कहा कि इनका जो रिमार्क्स वो सही नहीं है, इनके अगेंस्ट एक तरीके से इम्पीचमेंट, महाअभियोग जैसी चीज़ें शुरू हुई। बाद में इन इनका स्टेटमेंट हटा दिया गया। इसके अलावा काफ़ी वोकल रहते हैं, गुजरात गवर्नमेंट को क्रिटिसिज्म किया कि कोविड नाइन्टीन को लेकर आपका जो डिसीजन है या आपके जो एक तरीके से पॉलिसीज है वो बहुत ज़्यादा सूटेबल है नहीं। इसके अलावा यहाँ पर वेरियस मेंबर्स उनके बारे में बताया गया है जो अलग-अलग समय पर इस एक तरीके से पारसी कम्युनिटी से बिलोंग करते हैं और वो कहीं ना कहीं पार्टिसिपेशन करते रहे। फॉर एग्जांपल काफ़ी पॉपुलर जज रहे हैं जस्टिस रोहिंटन फली, इनका बहुत सारे एरियाज़ के अंदर for example death penalty review है, फ्री स्पीच या इंसॉल्वेंसी लॉज को लेकर काफ़ी इंपॉर्टेंट था। इसके अलावा यहाँ पर कुछ और जजेस का एग्जांपल दिया गया कि जस्टिस भरूचा के बारे में बताया गया कि सुप्रीम कोर्ट चाहे अरुंधति रॉय का इशू हो, नर्मदा डैम इशू हो या दूसरे इश्यूज हो, उनको लेकर उनके एक अपने ओपिनियन रहे थे। इवन ये भी माना जाता है कि इनकी जो जजमेंट्स है इनके बेसिस पर जयललिता को तमिलनाडु की सीएम जब थी तो उनको हटना पड़ा था, उनको डिसमिस करना पड़ा था। इसके अलावा वेरियस जो जजेस हैं उनको एक तरीके से या तो एलिवेट भी किया जा सकता है सुप्रीम कोर्ट के जज के रूप में, या फिर जो वेरियस हाई कोर्ट्स है वहाँ से भी एलिवेट किए जा सकते हैं सुप्रीम कोर्ट के अंदर जज। उसको लेकर एक कॉलेजियम सिस्टम की रिकमेंडेशन होती है। उन्होंने रिकमेंडेशन करी थी कि दो जज होने चाहिए और ओवरऑल स्ट्रेंथ जो है वो थर्टी, थर्टी फोर कंप्लीट हो चुकी है। हालांकि अभी 10 मई को यानी कल ही एक जज रिटायर होने वाले, वापस 33 हो जाएगी। इसके अलावा यहाँ पर डिबेट की जा रही है इंडस वैली सिविलाइजेशन को लेकर या फिर हड़प्पन सिविलाइजेशन को लेकर। यहाँ पर एक इम्पोर्टेंट साइट के बारे में डिस्कशन किया गया। साइट का नाम है राखी गढ़ी, आपने सुना होगा।
हरियाणा के हिसार डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करती है। और यहाँ पर यह बताया गया कि कुछ स्केल्टन के सैंपल मिले हैं, उनको डीएनए एनालिसिस के लिए भेजा गया है। और ये माना जाता है कि राखी गढ़ी के बारे में अगर ये सैंपल सही हो जाते हैं तो ये इंडस वैली सिविलाइजेशन की जो बड़ी साइट्स है उनमें से एक साइट आपको देखने को मिलेगी। लगभग 60 स्केल्टन देखने को मिले इस तरीके से फोटोग्राफ आपको नज़र आएंगे। और इसी को लेकर बताया गया कि एक साइंटिफिक एग्जामिनेशन इसको लेकर होगा। राखीगढ़ी जो रीजन है इसके अंदर ये माना जाता है कि आ, लोगों की जो फूड हैबिट थी seven thousand year five thousand year ago, उसको लेकर एनालिसिस किया गया। और जो एक तरीके से यहाँ पर आ, दो महिलाओं के स्केल्टन मिले हैं कि इसके अलावा एक कपल के स्केल्टन यहाँ पर मिले हैं, उसको लेकर एनालिसिस किया जाएगा। इसके अलावा यहाँ पर बताएं कुछ पोर्ट्स मिले हैं, कुछ आर्टिफैक्ट्स मिले हैं और उनको लेकर भी हड़प्पन सिविलाइजेशन में किस तरह की फनरी रिचुअल्स थी उनको लेकर ऑब्जर्वेशन किया जाएगा। राखी गढ़ी में बेसिकली कभी कभी गांव के साथ ना इस तरह के वर्ड इस्तेमाल होते हैं, जैसे राखी खास हो गया, राखी शाहपुर हो गया, राखी खुर्द हो गया। ये बेसिकली एक गांव को अगर गांव कई पार्ट में एक तरीके से डिवाइड तो उसमें एक तरीके से छोटा बड़ा इस तरीके से इनके लिए वर्ड इस्तेमाल होते हैं। इसके अलावा ये बताया गया कि ये जो सैंपल्स हैं ये अगर प्रॉपर यहाँ पर इन्वेस्टिगेशन होती है और फोरेंसिक एनालिसिस होता है तो डेफिनेटली इंडस वैली सिविलाइजेशन को लेकर जो एक अंडरस्टैंडिंग है उसको लेकर एक गेम चेंजर ये एक तरीके से इनकी एनालिसिस या साइंटिफिक स्टडी जो है वो हो सकती है। तो ये अपने आप में एक इम्पोर्टेंट अचीवमेंट भी है। आने वाले समय में पता चलेगा कि इसकी कितनी ज़्यादा इम्पोर्टेंस है इस साइट की और हड़प्पन सिविलाइजेशन को अंडरस्टैंड करने में और ज़्यादा मदद करेगी। इसके बाद पेज नंबर तेरह, वर्ल्ड अफेयर, दुनिया में इस टाइम पे क्या चल रहा है। तो भाई दुनिया में इस टाइम पे पहला तो यूक्रेन और रशिया लगातार चल ही रहा है, वो उसमें कुछ नई बात नहीं है। इसके अलावा हांगकांग एक ऐसी टेरिटरी जो कि उसके अंदर जनरली होता यह है कि चाइना अपने लॉयलिस्ट को अपॉइंट करती है। हांगकांग माना जाता है कि एक ऐसी कंट्री जिसमें डिबेट हांग एक ऐसा रीजन जिसको चाइना अपने रीजन मानता है और इसमें डिबेट होता है कि जो डेमोक्रेटिक सपोर्टर है और जो चाइना के कम्युनिस्ट सपोर्टर है उनके बीच में आपको यानी डेमोक्रेसी वर्सेस जो एक तरीके से ऑथोरिटेरियन रीजन या एक तरीके से कम्युनिस्ट या जिसमें सेल्फ सेंटर्ड पावर होती है, वहाँ पर डिबेट होती है कि ये रिप्लेस करने वाले हैं कैरी लेम को और जॉन ली नए यहाँ के इलेक्टेड लीडर होने वाले हैं जो काफ़ी प्रो हैं, प्रो एक तरीके से माना जाता है किसके, बीजिंग के, ठीक है। और ये इन्होंने प्रो डेमोक्रेसी मूवमेंट को इन्होंने क्रिटिसिज्म भी किया है क्योंकि अगर कोई कम्युनिस्ट लीडर बनेगा तो वो बहुत ज़्यादा फेवर में नहीं होगा डेमोक्रेटिक प्रोसेस के अंदर। इसके अलावा श्रीलंका के अंदर लगातार प्रोटेस्ट चल रहा है। रिसेंट में वहाँ के जो प्राइम मिनिस्टर महिंदा राजपक्षे वो एक बोधि ट्री के आसपास गए थे अनुराधापुर में, तो उन्होंने आ, लोगों ने एक तरीके से काफ़ी प्रोटेस्ट किया। उनको बताया गया कि अगर आप स्टेप डाउन कर लेंगे तो हम आपकी पूजा कर लेंगे। यहाँ पर फूड, फ्यूल, मेडिसिन बहुत ज़्यादा एक तरीके से प्रॉब्लम हो रही है। वर्स्ट इकोनॉमिक एक तरीके से डाउन टर्न फेस कर रहा है श्रीलंका लग 1948 जब से इंडिपेंडेंस हुई तब से लेकर अब तक। Even cooking gas, petrol, diesel के अलावा अगर आप देखेंगे यहाँ पर लोग क्योंकि उनके पास ऑप्शन नहीं है तो लूट रहे हैं, इमरजेंसी लगाई गई है। और DEFENCE मिनिस्टर ये बोल रहे हैं कि भाई जो एंटी गवर्नमेंट डेमोन्स्ट्रेशन है ये प्रोएक्टिव है, थ्रेट कर रहे हैं बहुत एक तरीके से, और इसेंशियल सर्विसेज को लूट रहे हैं, वो सारी चीज़ें भी आपको देखने को मिलेगी। इसके अलावा फिलीपींस के अंदर इलेक्शन होने वाले हैं। फिलीपींस के अंदर इलेक्शन में जनरली ये होता था कि काफ़ी ज़्यादा फेयर इलेक्शन नहीं हो पाते थे, तो अब ये बताया गया कि सिचुएशन नॉर्मल हो रही है और यहाँ के अथॉरिटीज़ ने बताया कि इलेक्शन को फेयर करवाने की हमारी पूरी पॉसिबिलिटी होगी, पूरी एफर्ट्स होंगे। Political violence, cheating allegation, vote buying, इस तरह की चीज़ें नहीं होंगी और फेयर इलेक्शन होंगे। फिलीपींस वो कंट्री है जो अभी भारत के कॉन्टेक्स्ट में भी न्यूज़ में थे क्योंकि ब्रह्मोस मिसाइल सिस्टम को इन्होंने परचेज़ किया है, ठीक है। तो इंडिया और फिलीपींस के रिलेशन जो है वो काफ़ी अच्छे आप कंसिडर कर सकते हैं। दूसरा आसियान का एक इंपॉर्टेंट पार्ट है तो उस पर्सपेक्टिव से भी इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा सीरिया के लीडर ईरान के अंदर गए, ये थोड़ी रेयर विजिट है क्योंकि सीरिया के जो लीडर है असद, बशर असद, बशर असद, ये बहुत ही कम विजिट करते हैं किसी कंट्री में। 2011 के बाद पहली बार इनकी कोई विजिट है और सिविल वॉर के बाद इन्होंने एक तरीके से विजिट करी है। ईरान और सीरिया दोनों क्लोज अलाइज हो सकते हैं क्योंकि दोनों का एक साझा दुश्मन है, वो है इसराइल, और वो उसको लेकर क्रिटिसिज्म भी करते रहते हैं, तारीफ़ करें एक दूसरे की कि हम दोनों बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, और एक तरीके से दोनों ने एक दूसरे को सपोर्ट करने के बारे में बात की है। खैर इनके कोई क्या इम्पैक्ट होंगे क्या नहीं ये पता नहीं, बट फिलहाल के लिए the Hindu news analysis में इतना ही। बिजनेस सेक्शन मंडे को नहीं आता, रिव्यू आता है, तो उसको लेकर हम कोई डिस्कशन नहीं कर रहे हैं। धन्यवाद, जय हिंद।